हाय गाइस, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि फाइव ई सेटअप ने आज बैंक निफ्टी में किस तरीके से काम किया। साथ ही साथ मैं आपको दिखाने वाला हूं कि options trading को एक्चुअली में कैसे किया जाता है। तो जो लोग भी नए हैं उनके लिए एक एक चीज़ बेसिक्स लेके एडवांस तक सारा कुछ मैं सिखाने वाला हूं कि स्पॉट के चार्ट पे क्या होता है, प्रीमियम के चार्ट पे क्या होता है, तमाम चीज़ें आप इस वीडियो में देखने वाले हैं। सो वीडियो को एंड तक देखें क्योंकि options trading है, अगर आपने एक मिनट भी इसमें मिस कर दिया कोई चीज़ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, तो आपका प्रीमियम जो है यानी कि आपका जो अमाउंट इन्वेस्टेड है वो कितना लॉस में चला जाएगा ये आपको भी आइडिया नहीं रहेगा। तो इसलिए एक एक चीज़ को जानना यहाँ पे ज़रूरी है। मैं आपको पूरा options trading इसी वीडियो के अंदर डिटेल में समझा दूंगा, ठीक है जी। तो यहाँ पे देखो बैंक निफ्टी का ये चार्ट है आज का, और आज है हमारा सेकेंड ऑफ मार्च। और फाइव ई एम ए सेटअप क्या बोलता है कि जो भी कैंडल फाइव ई एम ए की जो लाइन है, अगर आपको फाइव ई एम ए क्या है नहीं पता है, कैसे यूज़ करते हैं ये भी नहीं पता है, तो वरी मत कीजिए। इस वीडियो के एंड में आपको मैं वीडियो का लिंक दे दूंगा, वहां जाके आप क्लिक करके जो है फाइव ई एम ए सेटअप कैसे काम करता है वो देख सकते हैं। और यहाँ पे भी मैं आपको समझाने वाला हूँ डिटेल में, सो डोंट वरी। सो यहाँ पे देखो फाइव ई एम ए बेसिकली क्या होता है कि जब भी कोई कैंडल फाइव ई एम ए की लाइन से ऊपर निकल जाता है, यहाँ पे मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखाता हूँ, जैसे कि इस वाले कैंडल पे ध्यान दो, ये वाला जो ग्रीन कैंडल है, तो फाइव ई एम ए की कैंडल यहाँ से क्या हुआ है, ऊपर की तरफ निकल गया है, ठीक है, और इसका लो जो है वो टच नहीं कर रहा है इस वाले पॉइंट को, तो इसका मतलब ये हमारी अलर्ट कैंडल है। अब alert candle five E M A setup के अकॉर्डिंग है, जैसे ही इस अलर्ट कैंडल का लो ब्रेक होता है हमें एंट्री ले लेना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस अलर्ट कैंडल के लो को हम क्या करते हैं, मार्क कर देते हैं। ये हमने मार्क कर दिया, कितना अमाउंट निकल के आ रहा है ये चालीस हज़ार छः सौ पैंसठ, ठीक है। अब आपको पता होना चाहिए कि बैंक निफ्टी के अंदर जो गैप होता है स्ट्राइक प्राइस में वो सौ सौ पॉइंट का होता है, ठीक है। तो चालीस हज़ार छः सौ पैंसठ है। अब आपको ध्यान रखना है कि राउंड फिगर में इसके नज़दीक का कौन सा नंबर है, भाई चालीस हज़ार सात सौ, यस और नो। चालीस हज़ार सात सौ जो है जो इसके सबसे नज़दीक है। अगर हम चालीस हज़ार छः सौ की बात करें तो वो 65 पॉइंट्स दूर है और चालीस हज़ार सात सौ जो है वो ओनली 35 पॉइंट्स दूर है। तो चालीस हज़ार सात सौ का जो स्ट्राइक प्राइस है उसको हम एटीएम मानेंगे, ठीक है। तो साइड में कहीं पे लिख लेते हैं हम कि चालीस हज़ार सात सौ जो है वो हमारा स्ट्राइक प्राइस है जिसको हमें बाय करना है। अब वो पीई करेंगे या सीई करेंगे अभी बताने वाला हूँ आपको। तो यहाँ हमने लिख लिया उसको स्ट्राइक प्राइस, ये हमारे लिए काम की चीज़ है। अब हमें स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है, इस अलर्ट कैंडल के हाई का, ठीक है। ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ। अलर्ट कैंडल का हाई लगाएंगे, ठीक है, ये हमारा होगा स्टॉप लॉस। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे सर यहाँ तो स्टॉप लॉस हिट हो गया, ये जो हाई जो है इसके ऊपर भी नेक्स्ट कैंडल का हाई निकल गया है। आंसर है नो, ऐसा नहीं हुआ था। लाइव मार्केट में क्या हुआ था, मार्केट ने पहले जहां पे ये, ये जो रेड कैंडल है ना, इसकी जहां पे ओपनिंग हुई, मार्केट ने पहले हाई लगाया, लो ब्रेक करने से पहले हाई लगा लिया, उसके बाद जाके लो ब्रेक हुआ। तो यानी कि हमारी एंट्री नहीं हुई थी जब ये हाई लगा था।
Got the point? तो कभी भी ऐसे देख के नहीं आपको एज्यूम करना चाहिए, आप लाइव मार्केट में देखो, आपको पता चलेगा कौन सा हाई ब्रेक हुआ कौन सा नहीं हुआ। तो जब हमने स्टॉप लॉस इसका लगाया तो स्टॉप लॉस अभी लगाया नहीं, एंट्री ही नहीं हुई, क्योंकि हाई बनाने के बाद मार्केट जब दोबारा नीचे आया और तब जाके उसने लो को ब्रेक किया, हमने एंट्री ली। और इस केस में हमारा जो स्टॉप लॉस होगा वो अलर्ट कैंडल का हाई नहीं बल्कि इसके भी अगला कैंडल जो है उसका हाई होगा, क्योंकि नया हाई बन चुका है। तो हम टू बी सेफर साइड इसके हाई को क्या करेंगे, स्टॉप लॉस कंसीडर करेंगे। तो अब आपको स्टॉप लॉस पता चल गया, आपको एंट्री पता चल गई, समझ में आ गया। इतने में अगर कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, और समझ में आ रहा है तो वो भी कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि इतनी जो मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो मुझे पता तो चले कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो आपका स्टॉप लॉस पता चल गया, आपको एंट्री पता चल गई कहाँ पे करनी है, चालीस हज़ार सात सौ का स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट करना है। अब साइड बाय साइड हम क्या करते हैं, चालीस हज़ार सात सौ का स्ट्राइक प्राइस का जो प्रीमियम वाला चार्ट है वो भी खोल के रख लेते हैं। तो यहाँ पे हम जाएंगे, जिसके पास ट्रेडिंग व्यू फ्री का अकाउंट है वो लोग जो है मल्टी चार्ट नहीं ओपन कर सकते। और अगर आपके पास किसी भी ब्रोकर का अकाउंट है, अपस्टॉक है, ज़ीरोधा है, सबके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। अगर आपके पास कोई ट्रेडिंग अकाउंट नहीं है तो वहाँ जाके ओपन कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है। आ, तो उसके बाद आप जो है मल्टी चार्ट यहाँ पे देख सकते हैं, तो साइड बाय साइड। तो यहाँ मैंने मल्टी चार्ट ओपन कर लिया और आप देखोगे चालीस हज़ार सात सौ का मैंने पीई, क्योंकि मैं सेल साइड में जाने वाला हूँ, मार्केट नीचे गिरेगा तो मुझे प्रॉफिट होना चाहिए, तो मुझे पीई को बाय करना होगा, पीई ऑप्शन। तो चालीस हज़ार सात सौ के स्ट्राइक प्राइस का पीई जो कि दो मार्च का है, जो आज एक्सपायरी डेट थी, तो आज मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल भी था, थीटा डीके भी बहुत ज़्यादा हो रहा था। ये थीटा डीके वगैरह क्या होता है अगर आपको नहीं पता तो आने वाले वीडियोस में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो अभी आप ध्यान रखो चालीस हज़ार सात सौ का स्ट्राइक प्राइस यानी कि पीई जो है हम शॉर्ट करेंगे यहाँ पे। और अब आपको एक चीज़ में बहुत अच्छी चीज़ दिखाने वाला हूँ, देखो यहाँ पे क्या है, आप गौर करो। आप कहते हैं कि स्टॉप लॉस, ये तो आपने दिखा दिया सर निफ्टी के चार्ट पे, मतलब बैंक निफ्टी के चार्ट पे आपने स्टॉप लॉस मुझे दिखाया, कितने पॉइंट का है ये बीच में। यहाँ पे मैं फिर से इसको सिंगल चार्ट पहले करता हूँ और उसके बाद देखने की कोशिश करते हैं कि कितने पॉइंट का ये हमारा स्टॉप लॉस बनता है। तो हम क्या करेंगे, शॉर्ट वाला टूल लेंगे और उसके बाद जहाँ हमारी एंट्री हुई है यहाँ पे रखेंगे और उसके बाद जो हमारा थोड़ा सा चार्ट को छोटा करते हैं, पूरा डिटेल में आप सीखने वाले हो आज। आज के बाद आप ये नहीं कहेंगे कि फाइव में सेटअप option trading में मुझे यूज़ करना नहीं आता प्रॉपर। तो अगर आप देखोगे 44.40 यानी तकरीबन 22 पॉइंट का, 23 पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस है प्रीमियम पे, क्योंकि यहाँ पे तो इसका एटीएम अगर आप ले रहे हो तो हाफ हो जाएगा ना प्रीमियम पे। तो तकरीबन 23 पॉइंट का आप स्टॉप लॉस लगाएंगे प्रीमियम वाले चार्ट पे। आप एक दो पॉइंट ऊपर भी कर सकते हैं इसमें, क्योंकि टू बी सेफर साइड ज़रूरी थोड़ी एग्जैक्ट आप हाई को लगाना है, एक दो पॉइंट आप ऊपर कर दो तो उससे आप सेफ रहोगे। तो तेईस पॉइंट का है, आप चौबीस पॉइंट का लगा दो, बेटर रहेगा। ठीक है जी। अब यहाँ पे देखो ये तो है, अब यहाँ साइड बाय साइड हम प्रीमियम वाला चार्ट फिर से खोल लेते हैं, ये खुल गया। ठीक है, अब देखने की कोशिश करते हैं जहाँ हमारी एंट्री हुई है जिस कैंडल के लो पे, प्रीमियम के चार्ट पे उसी कैंडल के हाई पे प्रीमियम की प्राइस कितना था। हम ये देखने की कोशिश कर रहे हैं कि कितने रुपए का इंक्रीज, कितने रुपए का प्रॉफिट हम बनाते अगर हमारा टारगेट मीट हो जाता। तो हम ये कोशिश कर रहे हैं जिस कैंडल पे हमारी एंट्री हुई स्पॉट के चार्ट पे, उसके लो पे, सेम टाइम पे उसी वक्त, यानी 10:40 की ये कैंडल है जिसका लो ब्रेक किया 10:45 का कैंडल है, 10:45 या 10:40 की कैंडल का जो लो है, तो 10:40 की ही कैंडल का हाई प्रीमियम वाले चार्ट पे हमारा क्या बन जाएगा, उस टाइम का प्रीमियम की वैल्यू बन जाएगा। यहाँ पे देखने की कोशिश करते हैं, ये रहा वो कैंडल, आप गौर से देखेंगे यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, दिस इज दी, ये वाला कैंडल, ये जो कैंडल है, तो आप उल्टा चलेंगे, निफ्ट बैंक निफ्टी में आप क्या देख रहे हैं, लो जहाँ पे एंट्री हुई, लेकिन यहाँ पे क्या देखेंगे हम, हाई, ठीक है। तो रेफरेंस के लिए तो यहाँ पे हम इस कैंडल के हाई को मार्क करते हैं और अगर हम देखें तो उस टाइम पे प्रीमियम था एक सौ चौदह रुपये पचानवे पैसे। राउंड फिगर ले लेते हैं 115, तो हम लिख लेते हैं हमारा प्रीमियम का वैल्यू कितना था, प्रीमियम की जो वैल्यू थी वो थी एक सौ पंद्रह रुपये, ठीक है जी। ऑल राइट, राउंड फिगर में अब बात करते हैं हमारा टारगेट कहाँ जाके अचीव हुआ। यहाँ पे फिर से हम आते हैं अपने स्पॉट के चार्ट पे और अपने टारगेट को वन इस टू थ्री हम कंसीडर करते हैं, तो हम वन इस टू थ्री तक इसको ड्रैग करेंगे नीचे तक और देखते हैं कि हमारा टारगेट कौन से कैंडल पे अचीव हुआ और उस टाइम पे प्रीमियम कितना था। ये देखो, ठीक है, तो ये हमारा हुआ यहाँ पे, इस कैंडल ने हमारा जो है दिस वन, ये वाला कैंडल, यहाँ पे जाके हमारा ये जो लॉन्ग कैंडल बनी हुई है ना, इस कैंडल के लो ने हमारे टारगेट को अचीव कर दिया और स्पॉट के चार्ट पे दिख रहा है 133 पॉइंट। और क्योंकि हमने स्ट्राइक प्राइस कौन सा लिया है, एटीएम, तो एटीएम में क्या होता है, जितने पॉइंट मार्केट ऊपर या नीचे करेगी उसका आधा 50% प्रीमियम ऊपर या नीचे करेगा। ये एटीएम की खास बात होती है, यानी 0.5 का मल्टीप्लायर होता है यहाँ पे। यानी कि अगर 100 पॉइंट अगर स्पॉट के चार्ट पे प्रीमियम गिर स्पॉट का चार्ट जो है नीचे की तरफ गिर जाता है, बैंक निफ्टी नीचे की तरफ गिरता है, तो प्रीमियम जो है आपका 50 पॉइंट से ऊपर की तरफ चल पड़ेगा अगर आपने पीई को बाय कर रखा है तो। ठीक है जी, तो आधे का यहाँ पे रिलेशनशिप होता है। तो यहाँ पे देखोगे 133 पॉइंट मार्केट नीचे गिरा है, तब हमारा वन इस टू थ्री का टारगेट मीट हो गया। ठीक है, अब 133 का मतलब क्या है, प्रीमियम पे इसका आधा अप होना चाहिए। तो जरा एक बार कैलकुलेट करके देखते हैं। 133 को राउंड फिगर करते हैं तो 134 आता है। 134 पॉइंट्स का हमने कैप्चर किया स्पॉट के चार्ट पे, स्पॉट चार्ट पे कैप्चर किया। इसका अगर हम आधा कर देंगे तो 100 का आधा हुआ 50 और 34 का आधा हुआ 17, तो 67 पॉइंट्स, राइट।
ये होना चाहिए, राइट। मैं ठीक हूँ ना सात दूने, हाँ ठीक है, बिल्कुल ठीक है। 67 पॉइंट्स जो है इंक्रीज होना चाहिए हमारे प्रीमियम में, लेकिन ऐसा नहीं होगा। वही बताने वाला हूँ कि थीटा क्या होता है, अब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। 67 पॉइंट्स हमारे प्रीमियम में इंक्रीज होना चाहिए। यहाँ पे आके देखते हैं हमारा यहाँ क्या हुआ है। सबसे पहले देखो टारगेट किस कैंडल ने हिट किया है। ये वाला कैंडल एक बजे वाली कैंडल है जिसके लो ने हमारे टारगेट को हिट कर दिया। प्रीमियम के चार्ट पे हम एक बजे वाली कैंडल का हाई देखेंगे। तो यहाँ आते हैं हम प्रीमियम के चार्ट पे और देखते हैं कि एक बजे वाली कैंडल कहाँ पे है। दिस वन, ये वाली जो कैंडल है, ये जो हैमर जैसी बनी हुई है, ये ये हमारे ठीक एक बजे वाली कैंडल है। इसके हाई पे को हम मार्क करते हैं और यहाँ पे अगर हम हाई को मार्क करें तो ये आ गया 172 का, ठीक है। तो 114 यानी 115 पे हमने एंट्री करी थी, 172 या 173 पे हमने एग्जिट ली। इन दोनों का डिफरेंस निकाल लेते हैं, कितना आना चाहिए, 67 पॉइंट, लेकिन इतना आएगा नहीं, तो बताता हूँ क्यों। तो सबसे पहले हम इसे नोट डाउन कर लेते हैं। 173 राउंड फिगर ले लिया है, इसमें से माइनस करेंगे जितने पे हमने एंट्री करी थी 115, और इसका आंसर जो आ जाएगा वो देख लेते हैं। 117 माइनस 115, 58 पॉइंट्स, ठीक है। तो वो पॉइंट के 5 मल्टीप्लायर जो था, जो हमने बोला था कि बैंक निफ्टी अगर 100 पॉइंट जो है मूव करता है तो प्रीमियम जो है उसका हाफ मूव करेगा किसी भी डायरेक्शन में, अगर पीई और सीई के ऊपर डिपेंड करता है। तो ऐसा क्यों नहीं हुआ? तो ये जो आपका 9 पॉइंट बीच में से गायब हो गया ना, 9 पॉइंट्स का डिफरेंस आ रहा है, इसी को हम बोलते हैं टाइम वैल्यू। टाइम वैल्यू यानी कि या यू कह लो थीटा डीके। थीटा स्पेलिंग पे आप ना जाएं, मुझे सिंबल भी नहीं मिल रहा है। सो थीटा डीके। तो होता क्या है, ये 9 पॉइंट्स अगर मार्केट कहीं भी नहीं जाता, मान के चलो बाजार जहां गिरा था और दोबारा से उठ के उसी पॉइंट पे आके खड़ा हो जाता, उस केस में आपका क्या है, जहां से चला था ना, जहां हमने एंट्री ली थी उसी पॉइंट पे आके अगर खड़ा हो जाता सेम पॉइंट पे, नो लॉस नो प्रॉफिट में, तो भी आपका 9 पॉइंट का लॉस हो जाता, जिसकी वजह से जिसे बोलते हैं थीटा डीके, यानी प्रीमियम जो है डीके करता रहता है और एक्सपायरी के दिन तो और ज़्यादा स्पीड से डीके करता है। अब आपको ये पता चल गया कि एक्चुअल में मुझे प्रॉफिट कितना हुआ, 58 पॉइंट्स का, ठीक है। अब इसको लॉट साइड से आप मल्टीप्लाई कर दो जितने लॉट आपने बाई किया है, ठीक है। तो मान लो मैं यहाँ पे बैक टेस्टिंग कर रहा हूँ, मैंने एक लॉट लिया होगा, तो 58 मल्टीप्लाई 25, मेरा लॉट कितने का था, 25 का। तो अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूँ तो कितने का प्रॉफिट यहाँ पे होता मेरा, अगर मैं वन इस टू थ्री का टारगेट यहाँ मीट कर जाता, 58 मल्टीप्लाई 25 यानी 1450, 1450, ये हमारा क्या होता, अर्निंग होती एक लॉट से, अगर हम इसमें बने रहते। इसमें से ब्रोकरेज आप माइनस करोगे, ब्रोकरेज आप सबसे पहले तो ये ध्यान रखते हैं कि हमें ये वाला लॉट बाय करने के लिए पैसा कितना लगाना पड़ता। तो आप देखो एंट्री आपने कितने पे ली, प्रीमियम कितना था 114, 115 था और 25 का आपका लॉट है, तो आप 115 मल्टीप्लाई कर दो 25, तो आपने कितना लगाया 2875 रुपये। आपने 2875 रुपये लगाया सिर्फ ठीक है, और उस पर आपको गेन कितना मिल गया, 1450 का। अगर परसेंटेज में देखोगे तो ये कितने परसेंट निकल के आता है, मैं आपको बता दिखाता हूँ। 1450, और इसको मैं अपने सेलफोन पे ये सारी कैलकुलेशन में कर रहा हूँ और यहाँ पे आपको सीधा सीधा दिखा रहा हूँ। डिवाइड करते हैं इसको 2875 से। अभी ब्रोकरेज माइनस नहीं किया है, राउंड फिगर मान लो पच्चीस पचास साठ रुपये का आपका ब्रोकरेज लग जाएगा इसमें। और इसको अगर हम मल्टीप्लाई कर दें 100 से तो ये हमारा आता है 51% का इंक्रीज़, ठीक है। लेकिन ये इंक्रीज़ आपको तभी मिलेगा जब आपका टारगेट हिट हो, पेशेंस हो, आप अपनी स्ट्रेटजी पे ट्रस्ट करते हो, ठीक है। इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इतना सटीक एंट्री और एग्जिट आप बनाते हैं तो जाके आपको 51% का गेन एक ही दिन में आपके कैपिटल पे मिल रहा है। This is called option trading. ये stock trading में पॉसिबल नहीं है, ऑप्शन में ये पॉसिबल है। Got the point. एक्सपायरी पे स्पेसिफिकली पॉसिबल है, लेकिन ध्यान रखें अगर आपने एक्सपायरी डे पे गलत तरीके से ट्रेड किया तो आपका कैपिटल 50% से घट भी सकता है। तो एग्जैक्ट एंट्री आपको लेनी ज़रूरी है। सो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तमाम चीज़ें मैंने आपको बताया कि कैसे एंट्री ली जाती है, कैसे एग्जिट लिया जाता है, प्रीमियम के चार्ट पे कैसे हम लोकेट करते हैं एंट्री एग्जिट को, डिसाइड कैसे करते हैं कि हमारा स्टॉप लॉस कितने पॉइंट्स का होना चाहिए, और थीटा डीके कैसे होता है, 9 पॉइंट्स का थीटा डीके जो हुआ वो क्यों हुआ और उसकी वजह से आपका प्रीमियम कैसे उतना नहीं बढ़ पाया जितना आपने एक्सपेक्ट किया था ATM option, ATM strike price को लेने के बाद। सो, ये तमाम चीज़ें अगर क्लियर है कमेंट सेक्शन में आप लिख के मुझे ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, साथ ही साथ चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब कर लें और इसी तरह की एनालिसिस के लिए आप चैनल पे बने रहें, क्योंकि आने वाले टाइम में भी मैं इस तरीके से फाइव ई में सेटअप के अंदर जो है आपको बैक टेस्टिंग देता रहूँगा, क्योंकि ये स्ट्रैटेजी अगर फ्रूटफुल होती है अगले एक महीने तक तो इस स्ट्रैटेजी को हम प्रैक्टिकली जो है यूज़ में लेके आएंगे। फेब मंथ का मैंने डेटा ऑलरेडी दिखा दिया है चैनल पे, मार्च का मैं और कर रहा हूँ। अगर इन दोनों मंथ्स में ओवरऑल जो है प्रॉफिटेबल ये रहता है, so I am going to request you to use this strategy उन लोगों के लिए जो नए हैं, जिनको अभी प्राइस एक्शन पर उतना कमांड नहीं है, सो आप लोगों के लिए बेनिफिशियल होगा। सो ये है मेरी एक छोटी सी कोशिश आप लोगों को stock market के बारे में बताने की। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep learning new things always.